Hi everyone, welcome to Current Crunch. I hope you all are doing well. Uh, let's start today's topic. आज हम डिस्कस करने वाले हैं demodulation of FM and AM signal both. ठीक है, तो एक्चुअली टॉपिक काफ़ी डिटेल्ड, काफ़ी लंबा एंड कॉम्प्लेक्स भी है, जिससे अगर मैं आपको डिटेल में समझाने जाऊँ तो एक-एक जो हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, एक-एक पार्ट, उस एक-एक पार्ट पे अलग-अलग थर्टी थर्टी मिनट्स का वीडियो बन सकता है। ठीक है, तो I know कि आपका सिलेबस कॉम्प्लिकेटेड है, प्लस आपका टाइम उतना नहीं है, तो मैंने इसको सिंप्लीफाई करने की कोशिश की है कि टेक्निकल नॉन टेक्निकल अगर आपने नहीं भी पढ़ी है पहले ये चीज़ें, आप एटलीस्ट कुछ समझ पाओ ताकि आप एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर लो। ठीक है, तो जिसको ये इसकी कॉम्प्लेक्स चीज़ें समझ में नहीं आती हैं, एक टॉपिक के पीछे ही अपना ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं लगाना, इस टाइम पे बेटर रहेगा आपके लिए। एंड जितना आप मेरे वीडियो से चीज़ें याद रख सको उतना याद रखने की इसमें कोशिश करो। ठीक है, तो जैसा कि मैं अपने वीडियोस के स्टार्ट में कहती हूँ कि अगर आपको कोई भी पेड कोर्स में एनरोल करना है, उसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको ऐप डाउनलोड करनी होगी करंट Crunch की, जिसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। करंटली कांस्टेबल की टेस्ट सीरीज़ भी चल रही है, ठीक है, जो, अम, स्टार्ट होने वाली है, I guess एक दिन के बाद स्टार्ट होने वाली है, फिफ्थ नवंबर से। टाइम टेबल मैंने अपने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर कर दिया है, वो टेस्ट सीरीज़ भी आप, अ, मेरी ऐप से परचेज़ कर सकते हैं। तो विदाउट वेस्टिंग मच टाइम हम स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आपका वीडियो हमने, अ, मॉड्यूलेशन पार्ट पढ़ लिया, हमें पता है जो मॉड्यूलेशन है वो कहाँ पे होती है, ट्रांसमीटर एंड पे। अब जब रिसीवर एंड पे हम आते हैं और हम सिग्नल को रिसीव करते हैं, जो हमारी मॉड्यूलेटेड सिग्नल होती है, जो मॉड्यूलेट हो रही है ना, जो सुपर इम्पोज हो रही है कैरियर फ्रीक्वेंसी हमारी और जो इन्फॉर्मेशन या बेस बैंड सिग्नल है वो, अब वो हमें डीमॉड्यूलेट करनी है। That means हमें क्या करना है, कैरियर सिग्नल को अलग करके अपनी जो मैसेजेस हैं, जो मैसेज सिग्नल है उसको कैरियर सिग्नल से अलग करना है। तो डेफिनेशन इसकी अगर देखें, the process of extracting message signal from the AM signal, और ये कौन करता है, आपका डिटेक्टर। तो बेसिकली अब हमें क्या पढ़ना है इसमें कि अगर हमें एएम सिग्नल को मॉड्यूलेट, डीमॉड्यूलेट करना है, उसके कौन से, अ, डिवाइसेस हैं जिससे हम वो करते हैं, एंड एफएम सिग्नल्स जो हैं, FM modulated signals, F, uh, frequency modulated signals, हमारी एफएम सिग्नल्स, उनको अगर हमें, अ, डीमॉड्यूलेट करना है, उसके लिए हमारे पास कौन से इंस्ट्रूमेंट्स, कौन से डिवाइसेस हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। पहले हमारे पास आते हैं स्क्वायर लॉ डीमॉड्यूलेटर। पहले हम एएम सिग्नल्स देख रहे हैं, ये हमारी एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड सिग्नल्स हैं और इसको डीमॉड्यूलेट करने के लिए हमारे पास कुछ डीमॉड्यूलेटर्स हैं जो हमें यहाँ पर डिस्कस करने हैं।
तो स्क्वायर लॉ मॉड्यूलेटर है एक, एक एनवेलप डिटेक्टर है, आगे और भी देखेंगे। तो स्क्वायर लॉ मॉड्यूलेटर जो है उसमें आपको याद रखना है हम डायोड्स यूज़ करते हैं, उनका नॉन लीनियर प्रॉपर्टी, वो मैंने आपको पहले भी चीज़ें बोली है। नॉन लीनियर क्या होता है, अगर इनपुट और आउटपुट है वो बिल्कुल प्रोपोर्शनल नहीं होता है। अगर इनपुट ट्वाइस होगा तो आउटपुट हो सकता है फोर टाइम्स या एट टाइम्स हो, ठीक है। एंड इसको हम low level amplitude modulators modulated signal के लिए यूज़ कर सकते हैं, used in small modulation index. Modulation index क्या होता है, we have to keep it less than one, उसका सारा रीज़न वो मैंने पुराने वीडियोस में आपको एक्सप्लेन किया है। ये सारी चीज़ें जो मैं पहले एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मैं रिपीट नहीं करूँगी, इसीलिए बेटर रहेगा प्लेलिस्ट में अभी तक मैंने जो सारे वीडियोस अपलोड किए हैं वो सारे वीडियोस आप जो है वो एक क्रोनोलॉजी में आप देखो, ठीक है। अगर ये लेक्चर फाइव है तो इससे पहले फोर लेक्चर्स जो हैं वो आपने देखे होने चाहिए, तो ही आप ये लेक्चर आराम से समझ पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं पहले DEMODULATOR से, which is your square law demodulator. तो इसका ये ब्लॉक डायग्राम है। होता क्या है बेसिकली, एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव यहाँ पे आएगी, वो स्क्वायर लॉ डिवाइस में जाएगी, वहाँ से जो आउटपुट आएगा वो एक लो पास फिल्टर में जाएगा। लो पास फिल्टर क्या करेगा, जो हायर फ्रीक्वेंसीज के सिग्नल्स हैं उनको फिल्टर आउट कर देगा, उनको आगे पास नहीं होने देगा। एंड फाइनली जो low frequency base band signal है वो यहाँ से हमें रिसीव होगी, क्योंकि हमें पता है जो बेस बैंड सिग्नल है which is our modulating signal, जिसको इंफॉर्मेशन सिग्नल भी बोलते हैं, वो लो फ्रीक्वेंसी होती है। ये मैंने आपको पहले वीडियोस में भी कहा, जो कैरियर फ्रीक्वेंसी होती है वो हम ज़्यादा रखते हैं देन योर मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो ये बेसिक बात आपको पता है। अब स्क्वायर लॉ डिवाइस में ऐसा क्या होता है एंड आउटपुट कैसे निकलता है वो चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे। देखो नाम से ही आपको लग रहा होगा यहाँ पे किसी चीज़ का स्क्वायर हो रहा है। तो बेसिकली जो आपकी सिग्नल है ना, जो आपकी वेव फॉर्म है उसका स्क्वायर हो रहा है। अगर ये आपकी वेव है, इसमें कुछ पॉजिटिव होगा, कुछ नेगेटिव्स भी आते हैं, नेगेटिव वेव भी है, पॉजिटिव वेव भी है, तो इन सब का स्क्वायर हो जाएगा। अब जब पॉजिटिव का स्क्वायर होगा, अगर आपकी वेव ऐसी है तो वो ऐसी बन जाएगी, इसकी डबल हो जाएगी। एंड अगर नेगेटिव का स्क्वायर हो जाएगा तो नेगेटिव का स्क्वायर क्या होता है, नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या होता है, पॉजिटिव, ठीक है। तो नेगेटिव कोई रहेगा ही नहीं, एक ऐसी वेव बनेगी, दूसरी जो नेगेटिव थी वो भी पॉजिटिव बन जाएगी। तो हमारे पास जो रिजल्ट आएगा ये देख लो, अगर ये ओरिजिनल वेव फॉर्म है ऐसी एंड ये लो पास फिल्टर का आउटपुट है, ये बाद का है, बीच में जो स्क्वायर सिग्नल है वो यहाँ पे मैंने फिर से ड्रॉ किया है। हाँ, तो ऐसी कुछ हमारी जो सिग्नल है वो स्क्वायर लॉ डिवाइस के बाद की होगी। तो इसमें हम अगर देखेंगे नेगेटिव कुछ भी नहीं है, ठीक है, सारे आपकी फ्रीक्वेंसीज पॉजिटिव हैं एंड कुछ कम है, पीक्स आपके स्क्वायर के अकॉर्डिंग होंगे। जैसी सिग्नल स्क्वायर हुई होगी उसी हिसाब का आपका सिग्नल की स्ट्रेंथ होगी। नेगेटिव अब नहीं रहेगा क्योंकि नेगेटिव भी स्क्वायर होके क्या बन गया है, वो भी एक पॉजिटिव वेव फॉर्म बन गई। ये यहाँ पे आप याद रखोगे। तो ये देख लो एक बारी।
पहले मैं इसको इरेज कर देती हूँ। रिसीव्ड एएम सिग्नल जो है वो स्क्वायर हो जाएगी, ठीक है, which generates both the baseband signal and higher frequency components. अब हमें क्या करना है, हमें अपनी डीमॉड्यूलेटेड वेव चाहिए। अब वो हमें कैसे मिलेगी? अब जब मैंने आपको कहा फ्रीक्वेंसी जो स्क्वायर लॉ डिवाइस से निकलेगी आपकी सिग्नल, तो वो काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी हो गई होगी। अब जो कैरियर वेव है, हमें पता है उसकी ऑलरेडी फ्रीक्वेंसी जो होती है वो एफएम वेव से ज़्यादा होती है। That mean जो ज़्यादा हायर फ्रीक्वेंसीज हैं वो आपके लो पास फिल्टर से नहीं निकलेंगी। एंड ज़्यादा हायर फ्रीक्वेंसीज कौन सी होती हैं आपकी कैरियर फ्रीक्वेंसी। अब देखो कैरियर फ्रीक्वेंसी की ऑलरेडी हाई फ्रीक्वेंसी है एंड जब वो स्क्वायर हो जाएगी वो और ज़्यादा हाई हो जाएगी। जब वो ज़्यादा हाई हो जाएगी तो लो पास फिल्टर से वो आगे नहीं पास करेगी। एंड वही हमारा मकसद है, हमें कैरियर सिग्नल तो नहीं चाहिए ना। कैरियर सिग्नल ने अपना काम किया, उसने रिसीवर तक आपकी मैसेज और इंफॉर्मेशन सिग्नल को पहुँचा के लाया। अब कैरियर सिग्नल हमारी तरफ से बाहर में जाए, हमें क्या करना है, हमें अब क्या चाहिए, हमारी इंफॉर्मेशन सिग्नल। अब जब लो पास फिल्टर ये देखेगा कि इतनी ज़्यादा हाई फ्रीक्वेंसी, इसको अब पास मत करो, इसको फिल्टर आउट कर दो, इसको वहीं पे रुका दो, ठीक है। तो ये किसको रुकाएगा, कैरियर फ्रीक्वेंसी को, क्योंकि कैरियर फ्रीक्वेंसी ऑलरेडी हमारी हाई थी एंड ये आसानी से डिटेक्ट कर लेगा जो एक्सट्रीमली हाई होंगी उनको रुकाएगा। एंड वो एक्सट्रीमली हाई कौन सी होंगी, कैरियर फ्रीक्वेंसीज, क्योंकि वो पहले से ही जो थी वो हमारी बेस बैंड सिग्नल से हाई थी। जो स्क्वायरिंग है change the frequencies in the signal, obviously frequencies change हो जाएँगी। मैंने कहा नेगेटिव साइकिल वाली भी पॉजिटिव हो जाएगी, नई फ्रीक्वेंसीज एट डिफरेंट स्पीड्स और एट डिफरेंट स्पीड्स और फ्रीक्वेंसीज क्रिएट हो जाएँगी, क्योंकि हमारी जो स्क्वायरिंग है उससे हमारी जो सारी सिग्नल्स हैं वो चेंज हो जाएँगी। Creating new waves at different speeds that weren't there before, ठीक है। This is where the extra high frequency noise comes in which needs to be filtered out. Fine. जो हमारी एक्स्ट्रा हाई फ्रीक्वेंसी है उसको क्या करेंगे हम, फिल्टर आउट कर देंगे। वो हमारा क्या करेगा, low pass filter. And finally हमें क्या मिलेगा, एक डीमॉड्यूलेटेड सिग्नल जो हमें चाहिए थी हमारे एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में। फाइन। तो ये था आपका स्क्वायर लॉ डिवाइस। अब वेट, हाँ ये था आपका स्क्वायर लॉ डिवाइस। अब आप इसका बेसिक समझ गए, इसमें बेसिकली क्या हो रहा है, आपकी सिग्नल जो हो रही है वो स्क्वायर हो रही है। अब आप इसमें लो पास फिल्टर का फंक्शन याद रखोगे कि हम एक लो पास फिल्टर इसमें यूज कर रहे हैं एंड इसमें एक स्क्वायर लॉ डिवाइस यूज होता है। क्वेश्चन कैसे आ सकता है आपको, जैसे आपको जो भी हम आगे भी डिटेक्टर्स पढ़ेंगे आपको नाम लिखा आ सकता है, बोलेंगे ये एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन में हम यूज करते हैं, एम्पलीट्यूड DEMODULATION में या FM DEMODULATION में, या जैसे हमने बोला लो पास फिल्टर हम यूज कर रहे हैं, ठीक है। एनवेलप डिटेक्टर है, इसमें हम इसको डायोड डिटेक्टर सर्किट भी बोलते हैं। मेनली इसमें डायोड का काम होता है, तो डायोड डिटेक्टर सर्किट दूसरा नाम किस डिटेक्टर का है? वो है एनवेलप डिटेक्टर का। तो इस टाइप का क्वेश्चन भी आपको एमसीक्यू में बन सकता है। तो ऐसे करके आप इसमें से कंसेप्चुअल चीज़ें तो समझोगे ही जितनी समझ में आती हैं, लेकिन फैक्चुअल चीज़ें जो हैं वो आपको याद इसमें रखनी होंगी। देखते हैं आगे। एनवेलप डिटेक्टर क्या करता है, यहाँ पे जो डायोड है वो मेन डिटेक्टिंग एलिमेंट है। एएम वेव आती है, वो हमारी इनपुट सिग्नल वो जाती है डायोड में। डायोड मैंने आपको पहले भी कहा ऐसा दिखता है। वो क्या करता है, ये अलाउ करता है करंट को only in one direction, allow it allows current in one direction. That means मैंने इसकी सर्किटरी नहीं यहाँ पे बनाई है ताकि आप अब कंफ्यूज ना हो जाओ, डर भी ना, डर ही ना जाओ कि हमें कितना कुछ पढ़ना है। मैं आपको ऐसे ही समझाती हूँ। अब देखो होता क्या है, जब आपकी सिग्नल ऐसी है, ठीक है, ये आपका पॉजिटिव, यहाँ पे आपका डायोड लगा हुआ है, तो वो एक डायरेक्शन में चल रहा है, वो क्या करेगा, वो अलाउ करता है करंट को सिर्फ एक डायरेक्शन में। तो जो पॉजिटिव पार्ट है आपके सिग्नल का, उस टाइम पे आपका डायोड जो है वो चार्ज हो जाता है, वो कंडक्ट करता है, करंट को अलाउ करेगा वन डायरेक्शन में। तो आपकी जो एक वेव फॉर्म है, डायोड के बाद आपका यहाँ पे कैपेसिटर लगा हुआ है। डायोड ने क्या किया, करंट को पास किया, एक डायरेक्शन की करंट को पास किया, अकॉर्डिंगली आपका कैपेसिटर जो है वो चार्ज हो जाएगा। वो कितना चार्ज हो जाएगा, जिस हिसाब की आपकी वेव होगी उतना वो चार्ज होगा। तो वो हम साइन हमारी जो वेव है उस पर कुछ ऐसे हमें उसके पीक्स दिखेंगे जैसे जैसे वो चार्ज होगा। फिर जब हमारा, अ, नेगेटिव में हमारी साइकिल, अ, जो वेव है वो चलेगी, तब आपका डायोड जो है वो ऑफ रहेगा, वो उसको कंडक्ट नहीं करेगा। मैंने आपको कल भी कहा था डायोड के लिए क्या होता है, उसके लिए एक थ्रेशोल्ड वोल्टेज ही चाहिए होती है ज-, जब वो आपके करंट को पास करने दे, वो एक स्विच की तरह काम करता है। जब हमारे वेव का सेकंड, अ, नेगेटिव फॉर्म आएगा तो हमारा डायोड उस केस में ऑफ होगा एंड उस के, केस में आपका जो कैपेसिटर है वो फिर से डिस्चार्ज हो जाएगा। फिर फिर से पॉजिटिव आएगा एंड आपका जो कैपेसिटर है वो चार्ज होगा एंड उसका पीक कुछ ऐसा आएगा। तो ऐसे करके आपकी जो वेव होगी उस पे जो कैपेसिटर के पीक बनेगा वहाँ से हम अपना जो इन्फॉर्मेशन है उसको रिट्रीव करेंगे। ठीक, तो जो फाइनल आउटपुट है is a smooth signal that matches the shape of the signal. तो हमारा फाइनल आउटपुट क्या निकलेगा, जो कैपेसिटर अपने जो पीक्स चेंज करता रहेगा वहाँ से हमारी इंफॉर्मेशन निकलेगी, क्योंकि वो पीक्स किसको मैच कर रहे हैं, वो पीक्स मैच कर रहे हैं शेप ऑफ द सिग्नल को। हमें बेसिकली एम्पलीट्यूड की जो वेरिएशंस है वही निकालनी है उसमें से हमारी इंफॉर्मेशन। तो जो हमारी पीक्स आएँगी कैपेसिटर के चार्ज डिस्चार्ज से, वो रिजेंबल करेंगी हमारी इंफॉर्मेशन सिग्नल को। तो वहाँ से हमें पता चलेगा, हमें कैरियर सिग्नल को निकालना है एंड हमारी जो इंफॉर्मेशन सिग्नल है वो कौन सी है। ठीक है, तो इसमें आप कंफ्यूज नहीं हो जाना। अगर आपको ये आप टेक्निकल चीज़ के लिए नए हो तो I understand आपके लिए डिफिकल्ट है समझना, तो जैसे मैं आपको बोलती हूँ फैक्चुअल चीज़ें जो इसमें है वो आप याद रख लो, ठीक है। कोई एक आधा टॉपिक आपके सिलेबस में ऐसा होता है जो डिफिकल्ट होता है समझने के लिए, तो उस टाइम पे समझदारी क्या होती है, अगर तो आपके पास टाइम है तो समझो, लेकिन समझदारी क्या कहती है कि अगर आपके पास टाइम भी नहीं है एंड टॉपिक भी डिफिकल्ट है, जितना उस टॉपिक में से रट सकते हो उतना रट लो कि आपके एग्जाम के लिए आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओ, ठीक है। इतना तो फिर पता ही है स्टूडेंट एग्जाम के बाद क्या ही फिर याद रखता है, सब कुछ स्टूडेंट को भूल ही जाता है एग्जाम के बाद। इसीलिए इस आप जो सिचुएशन में हो, सोलह छब्बीस दिन के बाद आपका एग्जाम है, तो इट्स बेटर कि आप इसमें से जो फैक्चुअल चीज़ याद रख पाओ वो रखो। तो आप इसमें, अ, डायोड याद रखोगे, इसको डायोड डिटेक्टर भी कहते हैं, एंड डायोड जो होता है वो क्या करता है, अलाउ करता है करंट इन वन डायरेक्शन। ये आपका कौन सा है, एनवेलप डिटेक्टर। थर्ड जो हमें पढ़ना है this is your synchronous detector and इसको हम कोहेरेंट डिटेक्टर भी बोलते हैं, ठीक। देखो इनमें भी बेसिकली थोड़ा डिफरेंस आता है सिंक्रोनस एंड कोहेरेंट में, लेकिन कई जगह पे ये इंटरचेंजेबली भी यूज होता है। तो हो सकता है अगर एमसीक्यू में अगर आपको ऐसे आए कि सिंक्रोनस का दूसरा नाम कोहेरेंट है या सिंक्रोनस का दूसरा नाम क्या है, तो वहाँ पे आप कोहेरेंट लिख सकते हो, पर थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस आता है, वो रहने दो, आप इतना डिटेल में नहीं जाओ इसके। तो कोहेरेंट डिटेक्टर में क्या होता है बेसिकली, एक एएम सिग्नल वो हमें पता है इनपुट हमारी होगी, जो इनपुट होगी हमारी वो मॉड्यूलेटेड सिग्नल होगी ना, जहाँ पे मॉड्यूलेशन हो गई है, क्योंकि अब हम क्या कर रहे हैं, हम DEMODULATION कर रहे हैं इसकी। हम अब कैरियर सिग्नल हमने सुपर इम्पोज करवाया है ट्रांसमिशन से, अब हम उसको कैरियर सिग्नल को निकाल बाहर कर रहे हैं और अपनी जो इंफॉर्मेशन है उसको हम एक्सट्रैक्ट कर रहे हैं। तो लोकल ऑसिलेटर से हम एक फ्रीक्वेंसी जनरेट करवाते हैं हमारी, जो मैच करती है कैरियर फ्रीक्वेंसी के साथ, एंड हमारी एएम सिग्नल यहाँ से आती है वो मिक्सर में जाती है। मिक्सर से क्या करती है, जो हाई फ्रीक्वेंसी उसके बाद इनके मिक्स होने के बाद जो ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली वेव होती है उनको फिल्टर करेगी और जो लो फ्रीक्वेंसी वाली होंगी उनको पास करेगी, और वही हमारा आउटपुट होगा, क्योंकि हमारी जो मॉड्यूलेटेड वेव है वो कम फ्रीक्वेंसी में होती है as compare to your carrier wave. अब देखो होता कैसे है, जो मिक्सर है वो कंबाइन करता है दो सिग्नल्स को, ये हमें पता है। जो मिक्सर यहाँ पे लगा हुआ है वो क्या करेगा, वो दो सिग्नल को कंबाइन करेगा। जो कैरियर वेव है gets cancelled out like subtracting it. जब हम मिक्सर में डालते हैं एलओ से हमारी एक कैरियर वेव, ठीक है, एंड हमारी, अ, मॉड्यूलेटिंग सिग्नल एफएम, तो जो हमारी कैरियर वेव है हम उसको कैंसल आउट कर देते हैं, हम उसको जीरो कर देते हैं कैरियर वेव को।
फाइन। वो ज़ीरो कैसे करते हैं देखो, वो उसको ज़ीरो हर्ट्ज बनाते हैं, that mean वो ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। ग्राफ पे अगर आप देखोगे तो वो डीसी वोल्टेज की तरह ऐसे रिप्रेजेंट करेगा, वो ऐसे नहीं करेगा, ठीक है। उसको हम करते हैं, वो बेसिकली हम मैथमेटिकल कैलकुलेशन से करते हैं, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस। अगर आपको मतलब इफ़ यू आर इंटरेस्टेड, आप चाहते हो कि मैं वो कैलकुलेशंस आपको करके दिखाऊं तो आप कमेंट करो, मैं टाइम मिलेगा मैं एक सेपरेट वीडियो लेके आऊँगी जिसमें आपको सारा कैलकुलेशंस और फॉर्मूला से दिखाऊँगी कि कैसे कैरियर वेव को कैंसिल किया गया है। पर I don't think कि आपको उतनी की ज़रूरत है फिलहाल। तो कैरियर वेव जब कैंसिल हो जाएगी, एक बार ये पुराना एक लेक्चर रिकॉल करो, मैंने आपको कहा जो इन्फॉर्मेशन होती है बेसिकली वो कहाँ होती है, वो कैरियर सिग्नल में नहीं होती है, वो हमारे साइड बैंड्स में होती है, ठीक है। अपर साइड बैंड होता है हमारा एंड लोअर साइड बैंड होता है, इनमें हमारी इंफॉर्मेशन होती है और ना कि हमारे कैरियर सिग्नल में। तो जब कैरियर सिग्नल हमारी ज़ीरो हो जाएगी और ये अपर लोअर बैंड जो है ये हमारे किसके साथ मिल जाएँगे फिर बेस बैंड के साथ। बेस बैंड सिग्नल कौन सी है हमारी, इंफॉर्मेशन सिग्नल के साथ। तो वहाँ से हम फिर आराम से अपनी इंफॉर्मेशन सिग्नल को रिट्रीव करवा सकते हैं। तो इसमें क्या हो रहा है ये आप याद रख लो, सिंक्रोनस डिटेक्टर में हम क्या कर रहे हैं, हमारा जो मिक्सर है वो कंबाइन करेगा दो सिग्नल्स को, फिर कैरियर हो गया हमारे, कैरियर और मॉड्यूलेटिंग सिग्नल कंबाइन हो गए, फिर जो कैरियर वेव है वो हमें पता है उसके दो साइड बैंड्स होते हैं, upper and lower side band, और उन्हीं में इंफॉर्मेशन होती है। तो जो कैरियर वेव है उसको हम जीरो करवा देते हैं थ्रू कैलकुलेशंस, तो जिनमें हमारी इंफॉर्मेशन है वो हमारी मिल जाती है हमारी low frequency side bands, low frequency modulating signal के साथ, और वहाँ से हम अपनी इंफॉर्मेशन जो है उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन में यूज होता है, फॉर एग्जांपल जैसे आप वायर्ड कम्युनिकेशन हम करते हैं, सेल फोन्स करते हैं, ठीक है, जो बिल्कुल दो पॉइंट्स के बीच में जो कम्युनिकेशन होती है। एएम ब्रॉडकास्टिंग कम्युनिकेशन में यूज नहीं होती है। सर्किटरी इसकी कॉम्प्लेक्स है, कैरियर रिसीवर जो है हमारा ट्रांसमीटर और रिसीवर एंड पे हमारा same type of carrier wave होती है, एंड ये इसकी सर्किटरी कॉम्प्लेक्स है क्योंकि इसमें काफ़ी हाई पावर की ज़रूरत पड़ती है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जो एज फैक्ट्स आप याद रख सकते हो, जो एग्जाम में आपको पूछे जा सकते हैं। इसमें आ, एक चीज़ आती है जिसको हम फेज ड्रिफ्ट एरर बोलते हैं, पर बेसिकली मुझे यहाँ नहीं लिखना था, ये मुझे इसके लास्ट में लिखना था, तो we'll come back to this. पहले यहाँ पे देखो, अब आउटपुट फ्रॉम द मिक्सर है। अब जो हम वहाँ पे आपको ब्लॉक डायग्राम मैंने बताई, यहाँ पे मैंने वो एक्सप्लेन किया है, वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। अब आउटपुट फ्रॉम द मिक्सर है, उसमें now contains a DC component, एक फ्लैट लाइन, क्योंकि हमने क्या करवाया है, हमारा जो कैरियर वेव है उसको हमने जीरो करवाया है। अब हमारी जो वेव है मिक्सर के बाद वो कुछ ऐसी डीसी वोल्टेज जैसी डीसी लाइन होती है ना ऐसी, वो रिप्रेजेंट करेगी, ना कि हमारी एसी वोल्टेज टाइप की, ठीक है। तो जो लो पास जो हमारा डीसी कंपोनेंट फ्लैट लाइन है उसको हमारा जो लो पास फिल्टर है वो क्या करेगा, फिल्टर कर देगा।
लास्ट पॉइंट देख लो, ये वही पॉइंट है जो मैंने आपको कहा, जब कैरियर हमारा जीरो हो जाएगा, जो साइड बैंड है वो शिफ्ट करेंगे to the lower frequency range, जिसको हम क्या बोलते हैं, बेस बैंड फ्रीक्वेंसी, जो मैच करती है हमारी ओरिजिनल ऑडियो से, तो वहाँ से हमारे लिए ऑडियो निकालना आसान हो जाता है। अब ये देख लो, मैंने यहाँ पे एक एरर लिखा था, इसमें हमारा एक फेज ड्रिफ्ट एरर आता है। आप थोड़ा नाम देख लो, नाम में क्या लिखा हुआ है, सिंक्रोनाइजेशन। दैट मीन्स हमें दो वेव्स को इसमें सिंक्रोनाइज करवाना होगा। उसका क्या मतलब है, उनका जो फेज है वो मैच करना चाहिए, ठीक है। तो वहाँ अगर वो मैच नहीं करेगा तो यहाँ पे ये एरर आ सकता है, phase drift error. It refers to a situation where there is an unintended shift in the phase relationship between the reference signal and the signal being measured. अब ये क्या होता है, इसको समझाने के लिए आप एक एग्जाम्पल देखो। फॉर एग्जाम्पल, किसी क्लब में गया है कोई, ठीक है, एंड वहाँ पे डीजे जो है वो म्यूजिक प्ले कर रहा है। अब आप अपने फ्रेंड के साथ गए हो, अब डीजे आपको सॉन्ग बोल रहा है, अब यहाँ पे आपको सॉन्ग सुनाई नहीं दे रहा है, काफ़ी शोर है, तो आपका जो फ्रेंड है वो आपके कान में वही सॉन्ग जो है लाइन बाय लाइन डीजे के साथ सिंक करके बोल रहा है। तो जो आपका फ्रेंड आपको कान में सॉन्ग बोल रहा है तो वो एग्जैक्टली मैच करना चाहिए डीजे की जो सॉन्ग है उसकी फ्रीक्वेंसी के साथ। ऐसा नहीं है ना डीजे कहीं जहाँ पे फास्ट जा रहा है तो वहाँ पे आपका फ्रेंड आपको स्लो लाइन बोलेगा, फिर जहाँ पे डीजे स्लो हो गया है वहाँ पे आपका फ्रेंड आपको फास्ट लाइन बोलेगा, ऐसा नहीं होना चाहिए ना। तो सिंक्रोनाइजेशन होनी चाहिए आपके फ्रेंड की और डीजे की सॉन्ग की। जब वो सिंक्रोनाइजेशन आपस में नहीं होती है उसको हम बोलते हैं फेज ड्रिफ्ट एरर। और ये किसमें होता है, आपके सिंक्रोनस डिटेक्टर्स में। फिर और एक देख लो, प्रोडक्ट डिटेक्टर। अभी हम ए एम डिटेक्टर्स ही डिस्कस कर रहे हैं, इसके बाद हम एफ एम डिटेक्टर्स पे आएँगे, ठीक है। तो मोस्ट पॉपुलर डिटेक्टर किसके लिए यूज होता है, ये सिंगल साइड बैंड के लिए। और ये सारी चीज़ें हमने पहले डिस्कस की हुई हैं। अब यहाँ से क्या हो रहा है, आपका इंफॉर्मेशन सिग्नल जा रही है और यहाँ से आपका क्या लगा हुआ है, एक intermediate frequency transmitter, IF transmitter जिसको बोलते हैं। तो ये क्या करता है, ये एडजस्ट करता है एक to a standard frequency 455 kilohertz, ये भी हमने पढ़ा हुआ है। अब आप कमेंट से बताओ जो एफएम के लिए है उसके लिए स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी हम किस पे सेट करते हैं। और यहाँ से एलओ है वो क्या करेगा, जनरेट करेगा एक फिक्स फ्रीक्वेंसी, वो भी इसी पे सेट की होगी 455 किलोहर्ट्ज पे। तो ये दो सिग्नल्स जो हैं ये मिक्स हो जाएँगी, mixing of the two signals. जो आउटपुट न्यू सिग्नल होगी वो डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे होगी। दैट मीन्स इन दो सिग्नल्स के जो यहाँ से 455 है, यहाँ से 455 है, ये जब मिक्स हो जाएँगे डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज पे होंगे, जिसकी रेंज होगी 300 टू 3000 हर्ट्ज, जो एक नॉर्मल स्पीच रेंज है जो इंसान सुन सकता है, ठीक है। और उसके बाद ये कहाँ से जाएगा, एक low power filter, low low pass filter, जो अगेन क्या करेगा, जो एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज है उनको रिमूव कर देगा। ये है आपका प्रोडक्ट डिटेक्टर।
तो सिमिलर आपको सिमिलर लग रहा होगा थोड़ा सिंक्रोनाइज से, इसमें क्या डिफरेंस है? इसमें सिर्फ ये डिफरेंस आप याद रखो कि इसमें फेज सिंक्रोनाइजेशन पे ध्यान देना होता है और प्रोडक्ट में फेज सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है। तो बाकी प्रोसीजर सेम ही है। एक इंफॉर्मेशन सिग्नल यहाँ से पास होगी आपके I F amplifier, I F transmitter से, वो एडजस्ट होगा एक स्टैंडर्ड फ्रीक्वेंसी पे 455 किलोहर्ट्ज़। जो एलओ है वो जो फ्रीक्वेंसी जनरेट करेगा वो भी हमने किस पे सेट की है, 455 पे। ये आपस में मिक्स हो जाएँगे। मिक्स होने के बाद एक नई सिग्नल जो है एक डिफरेंट फ्रीक्वेंसी पे जनरेट होगी 300 टू 3000 हर्ट्ज एंड ये वो सिग्नल है जो आपके लिए नॉर्मल स्पीच ऑडिबल रेंज में आता है, नॉर्मल रेंज में, ठीक है। उसके बाद एलपीएफ से पास होगा रिमूव करने के लिए एक्स्ट्रा फ्रीक्वेंसीज को, फाइन। एंड वहाँ से हमें क्या मिलेगी, अपनी modulated signal. And synchronised and product में क्या डिफरेंस है? सिंक्रोनाइज में फेज सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत पड़ती है एंड प्रोडक्ट में फेज सिंक्रोनाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपको मेरी आवाज़ में इस टाइम पे एनर्जी नहीं लग रही है, इसका रीज़न ये है कि मुझे बहुत कोल्ड हुआ है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा आप लोगों की मैसेज आ रही थी कि मैं टाइम पे वीडियोस लाऊं एंड ऑल, तो I am trying कि आपका टाइम पे सारी जो चीज़ें हैं वो मैं कंप्लीट कर पाऊँ। तो मेरी वॉइस के लिए आज sorry, hopefully it will get better. आगे चलते हैं। हाँ, हमारे तो ए एम डीमॉडुलेटर्स हमारे ख़त्म हो गए। तो कौन-कौन से हमने पढ़े ए एम डीमॉडुलेटर्स? एक हमने देखा स्क्वायर लॉ डिवाइस, ठीक है, फिर हमने देखा एनवेलप डिटेक्टर, उसके बाद हमने देखा सिंक्रोनाइज डिटेक्टर और हमने देखा आपका प्रोडक्ट डिटेक्टर, ठीक है। तो ये आप याद रखोगे एंड हर किसी से रिलेटेड जो भी फैक्चुअल चीज़ है वो आप याद रख लेना अगर आपको डिटेल में ये सारी चीज़ें समझ में आन, समझ आने में दिक्कत हो रही है। तो FM demodulators क्या होते हैं? सिंपली ए एम मॉडुलेट डीमॉडुलेटर्स की तरह एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेटेड वेव में से अपनी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट करना। एंड इसमें कैसे हमें पता चलती है एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन वेव में, मॉड्यूलेटेड वेव में, कि जो एम्पलीट्यूड में वेरिएशंस आ रही होती हैं। तो जो फ्रीक्वेंसी डीमॉड्यूलेटर है उसमें जो फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेटेड वेव है उसमें से हमें अपनी इंफॉर्मेशन कैसे निकलती है, जो फ्रीक्वेंसी डिविएशंस आ रही होती हैं कि कहाँ कहाँ पे फ्रीक्वेंसी कितनी चेंज हो रही है, वैसे करके हम अपनी क्या करते हैं, जो इंफॉर्मेशन सिग्नल है उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं। तो हमारी जो इंफॉर्मेशन है वो बेसिकली कहाँ होती है, हमें फ्रीक्वेंसी में से निकालनी है ना, तो वो हमें पता चलती है फ्रीक्वेंसी डिविएशन से कि कैरियर फ्रीक्वेंसी जो हमने दी है उससे कितनी ज़्यादा जो हमारी मॉड्यूलेटेड फ्रीक्वेंसी है वो डिविएट कर रही है, वहाँ से हमारी अपनी इंफॉर्मेशन सिग्नल जो है उसको हम रिट्रीव करते हैं, ठीक है।
तो जो पहला इसमें प्रोसेस है that is frequency discriminator. फिर फ्रीक्वेंसी डिस्क्रिमिनेटर के डिस्क्रिमिनेटर के अंदर हमारे दो मेथड्स आते हैं। दूसरा है हमारा फेज डिस्क्रिमिनेटर। फ्रेज डिस्क्रिमिनेटर के अंदर हमारे तीन मेथड्स आते हैं, तो टोटल ये पाँच मेथड्स हैं, ठीक है। तो क्विकली मैं आपको ये बोलूँगी और ये सारे आप साथ साथ नोट्स या जो राइट डाउन कर रहा है वो राइट डाउन करें, अदरवाइज ये जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगा। इसमें जो फ्रीक्वेंसी डिस्क्रिमिनेटर है उसमें आपको एक चीज़ याद रखनी होगी, जो एफएम सिग्नल है उसको पहले हम एएम सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं, फिर जैसे हम एएम सिग्नल को डीमॉडुलेट करते थे उसी तरीके से हम इस सिग्नल को डीमॉडुलेट करेंगे एंड अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वहाँ से रिट्रीव करेंगे। तो पहली चीज़ जो हम यूज़ कर रहे हैं इसमें that is a simple slope detector, ठीक है। तो ये देखो एफएम सिग्नल हमारी जिसमें कुछ फ्रीक्वेंसी डिविएशन होगी, एफएम मॉड्यूलेटेड सिग्नल, वो हमने क्या किया डिस्क्रिमिनेटर के पास दी और डिस्क्रिमिनेटर का जो आउटपुट है वो एक एएम सिग्नल है। उस एएम सिग्नल को फिर हम क्या करेंगे, एक डिटेक्टर में डालेंगे, जैसे हमने अभी तक के एएम सिग्नल्स को डाला, और वहाँ से अपनी जो इन्फॉर्मेशन है वो हमें चाहिए वो वहाँ से रिट्रीव करेंगे, ठीक। तो लीनियर डायोड या एनवेलप डिटेक्टर जो है वो भी हम यूज़ कर सकते हैं एएम सिग्नल से अपनी इन्फॉर्मेशन को निकालने के लिए। अभी एनवेलप डिटेक्टर मेथड जो है अभी मैंने आपको बताया वो क्या होता है। तो दो तरीके हैं फ्रीक्वेंसी डिस्क्रिमिनेटर मेथड्स के, फ्रीक्वेंसी डिस्क्रिमिनेटर मेथड्स के अंदर जो आते हैं, एक है आपका सिंपल स्लोप डिटेक्टर, एक है आपका बैलेंस्ड स्लोप डिटेक्टर। तो आप देखो ये जो सर्किट है जहाँ पे ये आपको कैपेसिटर दिखेगा और यहाँ पे कॉइल्स हैं, ठीक है, ये हमारा बनाता है एक डिस्क्रिमिनेटर। अब आपको डिटेल में नहीं जाना ये डिस्क्रिमिनेटर कैसे काम कर रहा है सारा, अब आप ये सिर्फ देखो कर क्या रहा है। ये आपका जो इनपुट है एफएम उसको आउटपुट में कन्वर्ट कर रहा है, that is an AM wave. जो मैंने पहला स्टेप आपको कहा था, एफएम पहले एएम में कन्वर्ट होगा। देखो अगर आपको इसका डिटेल चाहिए मैं वो भी आपको पढ़ा सकती हूँ along with circuit explanation, mathematical equation सारा। तो अगर आपको वो चाहिए तो आप मुझे बोलो, लेकिन फिर आपका सिलेबस कंप्लीट करना पॉसिबल नहीं होगा। मैं क्वालिटी भी मेंटेन करने की कोशिश कर रही हूँ एंड सिलेबस भी आपका जो है करवाने की कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि एक चीज़ बार बार दिमाग में आती है कि आपका गेट का एग्ज़ाम नहीं है, आपको गेट क्वालिफाई नहीं करना है, ये आपके कांस्टेबल के लिए वायरलेस ऑपरेटर के लिए एग्ज़ाम है। वायरलेस ऑपरेटर जो है that is a better post according to me as compare to the other one वाला कांस्टेबल जो है। वायरलेस ऑपरेटर में थोड़ा आपको ऑफिस जॉब काइंड ऑफ ज़्यादा करनी होती है, ठीक है। तो अच्छा है अगर आपका सिलेक्शन एज वायरलेस ऑपरेटर हो जाएगा।
तो एफएम वेव जो है उसमें डिस्क्रिमिनेटर क्या करेगा, एएम वेव में कन्वर्ट करेगा। फिर एएम वेव क्या करेगा, इस एनवेलप डिटेक्टर से काम करवाएगा। अभी जो मैंने आपको बताया था, जब यहाँ से इनपुट आएगा पॉजिटिव हाफ ऑफ साइकिल का, तो ये क्या करेगा, आपकी जो करंट है उसको पास करेगा एंड जो आपका कैपेसिटर है वो क्या करेगा, वो चार्ज हो जाता है। वो चार्ज होके एज अ पीक रिप्रेजेंट करेगा, जितनी आपकी सिग्नल आई होगी उसी हिसाब का एक पीक, ठीक है। फिर रेजिस्टर भी आगे लगा हुआ है, that means जब आपकी नेगेटिव सिग्नल होगी और जब जो आपका डायोड है वो कंडक्ट नहीं करेगा, वो करंट को पास नहीं करने देगा, तो इस रेजिस्टर की वजह से आपका जो कैपेसिटर में, अब जो आपका कैपेसिटर है वो क्या हो जाएगा, वो डिस्चार्ज हो जाएगा, ठीक है। फिर फिर से साइकिल का जब पॉजिटिव हाफ आएगा, आपका डायोड कंडक्ट करेगा, आपका कैपेसिटर चार्ज करेगा, तो वो एम्पलीट्यूड में कुछ इस तरीके से पीक्स आएँगी, तो उसको हम रिट्रीव करेंगे, वहाँ पे आपकी इंफॉर्मेशन होगी, ठीक है। क्योंकि अब हमने एफएम से डायरेक्टली इंफॉर्मेशन, फ्रीक्वेंसी डिविएशन से हमने अपनी इंफॉर्मेशन नहीं निकाली है, यहाँ पे हमने यहाँ पे एफएम को क्या किया है, एएम में कन्वर्ट किया है। तो कुछ ड्रॉबैक्स है इसके, non linear characteristics produce harmonic distortions, ठीक है, क्योंकि नॉन लीनियर कैरेक्टरिस्टिक्स हैं डायोड के, मैंने आपको पहले कहा, तो उससे हमें कुछ जो है रिपल्स या हार्मोनिक डिस्टॉर्शंस, फ्लक्चुएशंस जो है ऐसी देखने को मिलती हैं, जिससे लास्ट में आउटपुट में कुछ नॉइज वगैरह आ जाती आ जाती है। एंड इसमें जो आउटपुट है that will become sensitive to the amplitude variations too, क्योंकि अब हमने एफएम को क्या किया है, पहले एएम में कन्वर्ट किया है, तो ऑब्वियसली जो एएम की प्रॉब्लम्स है वो भी इसमें रहेंगी, ठीक है। तो आगे चलते हैं। Second one is a balance slope detector. देखो बैलेंस स्लोप डिटेक्टर में आप याद रखो, यहाँ पे कॉम्बिनेशन ऑफ दो डायोड्स यूज होंगे, ठीक है, एंड यहाँ पे थ्री टैंक सर्किट्स यूज होते हैं। ये आपका वन टैंक सर्किट है, ये सेकंड है एंड ये थर्ड है, तीन यूज हो रहे हैं। अब इसकी सर्किट डायग्राम देखते हैं। ये मैंने कहा आपको तीन टैंक सर्किट्स हैं इसमें, प्लस इसमें जो ट्रांसफार्मर है उसको सेंटर टैप किया हुआ है। सेंटर टैप क्या होता है, हम ऐसे ट्रांसफार्मर को दो हाफ्स में डिवाइड करते हैं, तो जब आपका जो बैलेंस्ड है फ्रीक्वेंसी, that means आपकी जो फ्रीक्वेंसी है वो आपके कैरियर फ्रीक्वेंसी के बराबर है, मॉडुलेटिंग फ्रीक्वेंसी, उस टाइम पे ट्रांसफार्मर क्या करेगा, आपके ये सेंड करेगा equal and opposite voltages, equal and opposite voltages through these diodes. तो उस केस में क्या होगा, आउटपुट ज़ीरो होगा। तो यहाँ पे जो चीज़ है हम वो डिस्कस करेंगे तीन केसेस में। तो केस वन है, जब पहले आपको सेंटर टैप प्रॉपर्टी समझ में आ गई, ये होता है कि आप ट्रांसफार्मर को आपने उस तरीके से रखा हुआ है, उस तरीके से दो हाफ में डिवाइड किया हुआ है कि वो बैलेंस स्टेट में है, कि बैलेंस स्टेट में जब वो होता है it sends equal and opposite voltages through these two diodes which results in the zero voltage at the output. ये समझ गए। बैलेंस स्टेट का मतलब जैसे यहाँ पे देख लो, ये वेव है, यहाँ पे आपका एम्पलीट्यूड जीरो है, ठीक है, उस टाइम पे आपकी जो कैरियर फ्रीक्वेंसी है, जब आपकी कैरियर फ्रीक्वेंसी, ये वाला पोर्शन, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी आपकी क्या ये है, यहाँ पे आपकी F C plus del F है अपर टैंक सर्किट में, लोअर टैंक सर्किट में F C minus del F है, ठीक है। जब आपका एफ सी एफ के बराबर है, मॉडुलेटिंग एफ के बराबर जो आपका इनपुट है, उस टाइम पे आपका जो आउटपुट होगा वो ज़ीरो होगा, क्योंकि ये बैलेंस स्टेट जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है। That means यहाँ पे ट्रांसफार्मर क्या करेगा, ऑपोजिट वोल्टेजेस सेंड करेगा इन दो डायोड से, जो इवेंचुअली कैंसिल आउट हो जाएँगे। This is your case one, ठीक है। केस टू क्या है इसमें कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है, मॉडुलेटिंग फ्रीक्वेंसी जो है, वो कैरियर फ्रीक्वेंसी एंड आपके जो एफ प्लस डेल एफ है, ये वाली फ्रीक्वेंसी है उसके बीच में है। ये वो स्टेट है जब आपका जो आउटपुट है वो यहाँ से आएगा इस वाले डायोड से, ठीक है, एंड वो मैक्सिमम आउटपुट उस पोजीशन में आपको मिलेगा, मैक्सिमम आउटपुट, that means वो पॉजिटिव होगा अपर टैंक सर्किट में। अपर, अभी हम सिर्फ अपर टैंक सर्किट की फ्रीक्वेंसी की बात कर रहे हैं। फिर थर्ड केस होगा, इसको मैं इरेज कर देती हूँ, ये शायद नोट्स पे मैंने नहीं लिखा हुआ है, आप अपने नोट्स पे ये लिख लो, ऐड कर लो साथ में। सेकेंड केस, ठीक है, केस वन में मैंने क्या कहा, आपका एफ एम जो है वो एफ सी के बराबर है। केस टू में आपका जो एफ एम है वो लाई करता है एफ सी एंड आपके एफ प्लस डेल एफ के बीच में। इस केस में क्या होगा, आपका जो आउटपुट है वो पॉजिटिव होगा। थर्ड केस में क्या होगा, एफ एम जो है वो लाई करेगा आपके F minus del F and F C के बीच में, तो वो किस कौन सा हुआ आपका लोअर टैंक सर्किट। इस केस में जो आपका आउटपुट है वो नेगेटिव होगा, ठीक है। तो ये तीन केसेस हैं इसके, ये आप क्या करोगे अपने नोट्स में आप लिख लोगे एंड ये याद कर लेना, फाइन। तो हमें अपर टैंक सर्किट और लोअर टैंक सर्किट से अलग पॉजिटिव और नेगेटिव मिल रहा है। तो फाइनली जो हमारे पास वेव फॉर्म आएगी उसका कैरेक्टरिस्टिक कैसा होगा, वो हमें कुछ एस कैरेक्टर में मिलेगी, एस टाइप में, ठीक है, ऐसा। तो जो एस टाइप है वो हमें किसमें मिलता है, बैलेंस डिटेक्टर में, बैलेंस स्लोप में। एंड ये बैलेंस स्लोप क्या करता है, ट्रांसफार्मर की सेंटर टैप पोटेंशियल को यूज करता है। एंड इसमें हमने तीन केसेस डिस्कस किए, ठीक है। उसके बाद हम देखेंगे, हमने फ्रीक्वेंसी डिस्क्रिमिनेटर मेथड्स देखे, फिर हम देखेंगे फेज डिस्क्रिमिनेटर मेथड्स। इसके तीन मेथड्स हैं इसके अंदर, Foster Seeley detector, ratio discriminator and phase locked loop demodulator.
तो जो फॉस्टर सीले है इसमें भी तीन टैंक सर्किट यूज़ किए हैं एफसी फ्रीक्वेंसी पे जिसको हमने सेट किया हुआ है। कपलिंग कैपेसिटर जो क्या करता है, डीसी को ब्लॉक कर देता है एट सेकेंडरी वाइंडिंग्स। अभी इसी सर्किट डायग्राम में देख लो, ये आपकी सेकेंडरी वाइंडिंग्स है, ठीक है। एक कपलिंग कैपेसिटर होता है वो ऐसे लगा होता है, वो डीसी को ब्लॉक करेगा, तो जो यहाँ से आपकी वोल्टेज है, यहाँ पे और एक वाइंडिंग होती है उसमें, तो जो यहाँ पे आप इनपुट दोगे वोल्टेज का, वही इनपुट आपको यहाँ पे मिलेगा। फाइन। तो वो मैंने इंक्लूड नहीं किया है, आपके लिए ज़रूरी नहीं है। आप जो सब सोच रहा होता कि कपलिंग कैपेसिटर हमने क्यों लगाया और इससे क्या होता है, उसके लिए बस मैंने आपको बताया। इसमें डायोड्स हैं, दो diode to convert the detected signals into the usable audible audio signals. तो वो कैसे होगा वो हम यहाँ पे देखते हैं। इसमें भी मैंने कहा ट्रांसफार्मर एंड सेंटर टैपिंग, देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है। At the heart of this circuit is a special transformer with a center tap. This center tap creates two balanced halves, meaning both the sides are mirror images. ठीक है, दो बैलेंस्ड हाफ जो हैं वो क्रिएट हो जाएँगे सेंटर टैपिंग से। बैलेंस स्टेट में क्या होगा, जो एफएम सिग्नल है at its normal frequency both the halves of the transformer जो है वो बैलेंस होते हैं। ये बैलेंस स्टेट में it sends the equal and the opposite voltages through the two diodes, which results in the zero voltage at the output. ये कौन सी स्टेट है आपकी, बैलेंस स्टेट है। अब क्या होगा, फ्रीक्वेंसी जब डिविएट हो जाएगी तो there will be a disruption between, uh, disruption in the balance between the two halves of the transformer. अब देखो, I want you to visualize this. For example, आप एक सीसॉ पे हो। सीसॉ में, सीसॉ क्या होता है, वो जो बचपन में हम उन पे बैठते थे ना, ये बीच में एक पॉइंट होता था, पिवट उसको बोलते थे। यहाँ पे एक बच्चा बैठता है, यहाँ पे एक बच्चा बैठता है। तो जब ये बैलेंस स्टेट में है, ये ऐसे है, समझो ट्रांसफार्मर जब उसी स्टेट में है तो वो ऑपोजिट वोल्टेजेस आगे सेंड करेगा एंड आपका क्या होगा, आउटपुट जीरो आएगा। अब अगर ये थोड़ा डिसरप्ट हो जाएगा पैटर्न, फाइन, उस केस में आपका ये जो है सीसॉ ये बैलेंस्ड नहीं रहेगा। अब देखो इस डिसरप्शन से क्या हुआ, तो अगर ये ट्रांसफार्मर के दो वो हाफ में आ गया एंड ये डिसरप्ट हो गया, दैट मीन्स, और यहाँ पे एक डायोड लगा है, यहाँ पे एक डायोड लगा है, ठीक है, तो आपका क्या होगा, आपकी फ्रीक्वेंसी डिविएट हो गई थोड़ी, तो डिविएशन से क्या होगा, आपका एक डायोड जो है जिसमें आपको ज़्यादा वोल्टेज जहाँ से आ रही है वो कंडक्ट करेगा, दूसरा ऑफ रहेगा, फाइन। तो जो डायोड कंडक्ट करेगा वहाँ से आपकी करंट जो है उस टाइम पे पास होगी। एंड उसके बाद क्या होगा, जब दूसरे साइड से आपकी दूसरा डायोड जो है उसकी वोल्टेज ज़्यादा हो जाएगी तो वो अपनी करंट आगे पास करेगा। ये सारी चीज़ें आगे आउटपुट में कैसे रिप्रेजेंट होंगी, in the form of difference in voltages, difference in voltages. And जब वोल्टेज डिफरेंट होगी उससे क्या होगा, हमारा वो रिफ्लेक्ट करेगा in frequency deviations, frequency deviations.
उसका क्या मतलब हुआ, जब आपकी जो वोल्टेज है, आउटपुट वोल्टेज, वो डिफर करेगी एंड वो फाइनली रिफ्लेक्ट करेगा in the form of frequency deviations. That mean जो हमारी मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी है वो हमारी कैरियर फ्रीक्वेंसी से कितना ज़्यादा अलग है, कितना ज़्यादा उसने डिविएट किया है। एंड इन्हीं डिविएशन से हमें क्या करना है, अपनी जो मैसेज सिग्नल है उसको रिट्रीव करना है। ये इसका काम है। यही मैंने फॉस्टर सीले में आपको एक्सप्लेन किया। इसके भी वैसे ही तीन फेजेस हैं जो हमने पहले डिस्कस किए, क्योंकि सेंटर टैपिंग यूज़ हुई है ट्रांसफार्मर में, तो एक में पहले ज़ीरो होगा, एक में ग्रेटर देन ज़ीरो होगा एंड एक में आपका आउटपुट जो है वो लेस देन ज़ीरो होगा, ठीक है। तो ग्रेटर देन ज़ीरो किस केस में होता है, जब आपकी मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी जो है वो कैरियर फ्रीक्वेंसी से ज़्यादा होगी तब पॉजिटिव में होगा आउटपुट। जब आपकी मॉड्यूलेटिंग फ्रीक्वेंसी जो है कैरियर फ्रीक्वेंसी से कम होगी तब आपका नेगेटिव में होगा आउटपुट, एंड जब ये बराबर होंगे तब आपका ज़ीरो में होगा आउटपुट, ठीक है। ये अब देखो जहाँ पे फ्रीक्वेंसी कहीं पे ज़्यादा होगी कहीं से कम होगी, वहीं पे हमें अपनी मैसेज जो है वैसे ही उन्हीं डिविएशंस में हमें अपनी मैसेज मिलेगी। अब अगर आपके लिए डिफिकल्ट है समझना, आप विजुअलाइज करो, आप डल लेक में आपने कोई शिकारा देखा हुआ है, ठीक है, दूर से आप ऑब्जर्व कर रहे हो, आपको अब अपनी इन्फॉर्मेशन वहाँ से एक्सट्रैक्ट करनी है। आप शिकारा देख रहे हो डल लेक में है, जब वो रेस्ट में है, वो मूव नहीं कर रहा है, उस टाइम पे आउटपुट ज़ीरो है, आपको कोई इन्फॉर्मेशन नहीं मिल रही है कि स्पीड ज़्यादा है या कम है, ठीक है। अब आप क्या कर रहे हो, अब आप दूर से उस शिकारा को ऑब्जर्व कर रहे हो। अब वो शिकारा जो है, जो बंदा अंदर बैठा हुआ है वो थोड़ा-थोड़ा उसको चला रहा है, तो शिकारा जो है वो हल्का-हल्का मूव कर रहा है। तो आपको पता है यहाँ पे जो इस टाइम पे जो नॉइज़ होगी या वॉइस होगी इस टाइम पे वो लो होगी, लो फ्रीक्वेंसी होगी, ठीक है। उसके बाद आप ऑब्जर्व करते हो फाइव सेकेंड्स के बाद वो शिकारा तेज तेज मूव होने लगा, तो आपको पता है आपकी जो फ्रीक्वेंसी पिच है यहाँ पे वो हाई होगी। तो ऐसे करके अपनी मैसेज सिग्नल आप उसमें से एक्सट्रैक्ट करोगे, आपको पता होगा कहाँ पे लो जा रहा है, कहाँ पे हाई जा रहा है, कहाँ पे लो जा रहा है, कहाँ पे हाई जा रहा है, ठीक है। तो वो होता है आपका तरीका इन डिविएशन से अपनी मैसेज को एक्सट्रैक्ट करने का। इन डिविएशंस में हमें अपनी जो है मैसेज मिलती है। जैसे एम्पलीट्यूड वेरिएशंस देख के हम क्या पता लगाते हैं एम्पलीट्यूड में हमारी मैसेज कहाँ है, वैसे ही फ्रीक्वेंसी DEMODULATION में फ्रीक्वेंसी डिविएशन से हम पता लगाते हैं हमारी फ्रीक्वेंसी में मैसेज क्या है, ठीक है। तो ये हुआ आपका Foster Seeley. Second one is ratio discriminator. उसमें आप ये डिफरेंस देख लो, जैसे मैंने आपको बोला दो डायोड्स हमने यूज़ किए इसमें। एक बारी वापस मैं पुराने बैलेंस वाले डायग्राम पे आती हूँ। ये डायग्राम ऑल्दो इसकी नहीं है, पर आपको बस डायोड्स का समझाने के लिए हमने क्या किया, रेशियो वाले में फॉस्टर सीले में एग्जैक्टली ऐसे ही दो डायोड्स हमने यूज़ किए थे, ठीक है। तो यहाँ पे जो वोल्टेज आती है फाइनली आउटपुट पे, हम उसको प्लस करते हैं।
लेकिन जो हमारा रेशियो, जो आगे रेशियो डिस्क्रिमिनेटर है, उसमें क्या होता है, एक डायोड आपका फॉरवर्ड बायस्ड होगा, एक डायोड आपका रिवर्स्ड बायस्ड होगा। तो उसकी डायग्राम ऐसे होगी, ये फॉरवर्ड बायस्ड है, ये यहाँ पे उल्टा है रिवर्स बायस, तो यहाँ पे जो आउटपुट वोल्टेज है वो सब्ट्रैक्ट होगी। तो रेशियो डिस्क्रिमिनेटर में आप याद रखोगे एक डायोड हमारा जो है वो रिवर्स बायस है, एक डायोड हमारा फॉरवर्ड बायस्ड है। इसमें एक इनबिल्ट लिमिट, लिमिटर है ताकि जो एम्पलीट्यूड रिलेटेड एरर है आउटपुट में वो ना आए। अब देखो ऑब्वियसली अगर हम एक डिटेक्टर से साइंटिस्ट हमारे सेटिस्फाई नहीं हो रहे हैं, वो दूसरे मेथड पे जा रहे हैं, दूसरे डिस्क्रिमिनेटर पे जा रहे हैं, उसकी वजह यही होती है कि एक डिस्क्रिमिनेटर से आपको कुछ एरर्स आते हैं, कुछ नॉइस आती है, फिर आप कोशिश करते हो अपने सर्किटरी में और कोई चीज़ डालने की ताकि वो एरर एंड नॉइस जो है वो रिड्यूस हो जाए, ठीक है। सेंटर टैप ट्रांसफार्मर यहाँ भी यूज़ होगा, ट्रांसफार्मर दो डायोड्स यूज होंगे, एक फॉरवर्ड बायस एंड एक रिवर्स बायस। जब एफ एम एफ सी के बराबर होगा तो जीरो वोल्टेज होगी, जब एफ एम सिग्नल जो है डिविएट करेगा सेंटर फ्रीक्वेंसी से तो इम्बैलेंस क्रिएट होगा एंड अकॉर्डिंगली हमारी मैसेज जो है पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, जैसे अभी मैंने आपको बताया थ्री केसेस के चलते, वैसे हमें मिलेगी। That is your ratio discriminator. Third one जो हमें डिस्कस करना है फेज लॉक्ड लूप है। पहले मैं आपको समझाऊँगी थोड़ा ब्लॉक डायग्राम से फेज लॉक लूप क्या होता है, इसके बाद हम देखेंगे फेज लॉक लूप से हम FM DEMODULATION कैसे अचीव करते हैं। तो इस ब्लॉक डायग्राम में यहाँ देखो, यहाँ पे लगा है एक फेज डिटेक्टर। फेज डिटेक्टर क्या करता है, आपका जो इनपुट है एंड आपका जो आउटपुट है उसके फेज को मैच करवाता है। फाइन। अब देखो इनपुट आपने जो दिया, जो आपकी वॉइस सिग्नल है, एंड यहाँ जो आउटपुट से, और इसमें एक चीज़ याद रखो, इसमें नेगेटिव फीडबैक होता है। नेगेटिव फीडबैक that means जो आपका आउटपुट आएगा वो फीडबैक के थ्रू वापस इनपुट की तरफ जाएगा एंड ये चीज़ तब तक होती रहेगी जब तक हमें वो अचीव ना करें जो हमें चाहिए। अब देखो कैसे क्या होता है वो मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन करती हूँ। इनपुट यहाँ से गया, फिर वो गया फेज डिटेक्टर में, और यहाँ से आउटपुट आया वो भी गया फेज डिटेक्टर में, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ये देखेगा कि जो इनपुट है एंड जो आउटपुट है इनके फेज में कितना डिफरेंस है, ठीक है, इनके फेज में कितना डिफरेंस है ये देखेगा, एंड जितना डिफरेंस है उस हिसाब का एक एरर वोल्टेज देगा ये, वो कुछ एरर देगा ना, इनपुट माइनस आउटपुट। अगर तो फेज सेम है तो कोई एरर नहीं आएगा, अब अगर फेज डिफरेंट है तो उतना एरर आएगा, वो पास होगा लो पास फिल्टर से। That mean जो ये फ्लक्चुएशंस वगैरह हैं, जो रिपल्स क्रिएट होते हैं, रिपल्स बोलते हैं उन फ्लक्चुएशंस को जो एसी करंट में क्रिएट होते हैं, उनको फिल्टर कर देगा। फिर जो यहाँ पे एक एम्पलीफायर लगा है वहाँ जाएगा, तो रिपल फ्री जो यहाँ पे वोल्टेज है, जिसको एम्पलीफाइड एरर वोल्टेज भी बोलते हैं, उसको एम्पलीफाई करके एक कंट्रोलिंग वोल्टेज हमें आउटपुट में दे देगा वीसी। वीसी होता है कंट्रोलिंग वोल्टेज।
controlling voltage, ठीक है। तो ये वीसी किसका इनपुट है? आपके वीसीओ का, ठीक है। वीसीओ क्या होता है आपका? Voltage controlled oscillator, voltage controlled oscillator, मैं यहाँ पे लिखती हूँ वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर, ठीक है। तो वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर क्या करेगा, इसको एक इनपुट जाएगा कंट्रोलिंग वोल्टेज का, फाइन, एंड यहाँ से कोई इसका आउटपुट आएगा। आउटपुट क्या होगा, देखो वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर कैसे चलता है, ये क्या करेगा, ये एक ऑसिलेशन जनरेट कर, करता है, ठीक है, कोई वेव जनरेट करेगा। वो वेव किस बेसिस पे जनरेट करेगा कि कंट्रोलिंग वोल्टेज इसको कितनी मिली है, ठीक है। तो चल क्या रहा है यहाँ पे, इनपुट आ रहा है, यहाँ से आउटपुट फीडबैक में भी जा रहा है। फेज डिटेक्टर क्या देखेगा, इनपुट और आउटपुट के फेज के बीच में कितना डिफरेंस है, तो वो आपको एक एरर वोल्टेज देगा। वो error voltage low pass filter से निकल के जो फ्लक्चुएशंस वगैरह हैं करंट में उनको रिमूव कर देगा। फिर एरर एम्पलीफायर क्या करेगा, उस वोल्टेज को एम्पलीफाई करके दे देगा हमें आउटपुट में कंट्रोलिंग वोल्टेज। वो कंट्रोलिंग वोल्टेज जाएगा वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर के इनपुट में एंड आउटपुट में एक ऑसिलेशन जनरेट होगी। अब ये जो ऑसिलेशन जनरेट हुई ये वापस से नेगेटिव फीडबैक पे चलता है, तो ये आउटपुट वापस से इनपुट के पास जाएगा एंड ये इनपुट आउटपुट फेज डिटेक्टर में जाएँगे। फेज डिटेक्टर क्या करेगा, इनके फेज को मैच करवाने की कोशिश करेगा एंड ये मैचिंग तब तक चलेगी जब तक इनपुट एंड आउटपुट का फेज मैच ना हो, ठीक है। That means हम ये कर सकते हैं, हम जिस फेज का चाहें हमारा इनपुट आउटपुट हो, हम जिस फेज का हम चाहें हमारा आउटपुट हो, हम इनपुट को उसी फेज पे सेट करके इसको दे सकते हैं, ठीक है। वो हमने किया तो हमें जो डिजायर्ड, अ, फेजेस हैं इनपुट के और आउटपुट के वो अचीव हो जाएँगे, क्योंकि ये जो हमारा ब्लॉक, ये जो हमारा, अ, पीएलएल है फेज लॉक्ड लूप, ये तब तक चलता रहेगा जब तक इनपुट और आउटपुट की जो फेजेस हैं वो आपस में सिंक्रोनाइज, वो आपस में मैच ना करें, ठीक है। तो इसमें आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है इसमें क्या-क्या लगा है। इसमें एक मल्टीप्लायर भी इसको बोलते हैं, फेज डिटेक्टर भी इसको बोलते हैं, इसमें एक लो पास फिल्टर या लूप फिल्टर भी इसको बोला जाता है, वो लगा है, एंड एक वोल्टेज कंट्रोल्ड ऑसिलेटर लगा है। ये तो हुआ मैकेनिज्म कि फेज लॉक्ड लूप चलता कैसे है। अब हमारा काम क्या है देखना, फेज लॉक्ड लूप से डिमॉड्यूलेशन जो है, FM DEMODULATION, वो कैसे अचीव होती है।
यहाँ एक और बात याद रखो कि इनपुट में जब हमारा जो इनपुट एंड आउटपुट अभी तो सारा चल रहा है ना कि हमारा जो फेज है वो डिफरेंस है इनके बीच में एंड फ्रीक्वेंसी दोनों चीज़ें जो है वो डिफरेंट है। ये हम यूज़ करते हैं पीएलएल फेज ट्रैकिंग के लिए भी एंड फ्रीक्वेंसी ट्रैकिंग के लिए भी। जब हम वो स्टेट अचीव करते हैं जिसमें हमारी यहाँ पे फेज जो है या फ्रीक्वेंसी सेम हो जाती है इनपुट आउटपुट की, तो ये एक लॉक हो जाती है कंडीशन, इसीलिए इसको फेज लॉक लूप बोला जाता है कि फिर ये लूप में चलना शुरू हो जाती है। ठीक है, उसके बाद क्या होता है, हमारा जो ये सर्किट है ये दोबारा से मैचिंग नहीं करेगा, ये जो है एक लॉक्ड कंडीशन में आ जाता है। फाइन, और हमने वो अचीव किया होता है जो हमें चाहिए होता है कि इनपुट आउटपुट की फ्रीक्वेंसी फेज हमने मैच करवाई होती है। अब यहाँ देख लो, हम इसको एज FM DEMODULATOR कैसे यूज करते हैं। यहाँ पे हमने इनपुट दिया किसी एक फ्रीक्वेंसी के साथ, फिर फेज डिटेक्टर है यहाँ पे, एरर वोल्टेज, जितना हमारा फ्रीक्वेंसी यहाँ से आ रही है ऑसिलेटर से और जितनी हमारे इनपुट से आ रही है, जितना इनमें डिफरेंस होगा उस हिसाब से हमारा जो है डिविएशन जो होगा फ्रीक्वेंसी का, उस हिसाब से हमारा एरर वोल्टेज जनरेट होगा। वो लो पास फिल्टर से जाएगा, अगेन वो रिपल्स वगैरह हट जाएँगे, फिर एरर एम्पलीफायर में जाएगा। उसके बाद यहाँ तक सेम है। फिर हमारी क्या आती थी, कंट्रोल वोल्टेज, और वो वीसीओ में जाती थी, फिर आउटपुट जनरेट होके वापस इनपुट में आके हमें नेगेटिव फीडबैक देता था, जो हमने मैंने आपको अभी बताया। ठीक है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, हम यहाँ से आउटपुट अलग ले रहे हैं। तो जो यहाँ से कंट्रोलिंग वोल्टेज है उससे आउटपुट लेने के लिए हमने यहाँ पे कैपेसिटर लगाया। तो कंट्रोलिंग वोल्टेज का जो डीसी कंपोनेंट है वो यहाँ से ब्लॉक हो जाएगा एंड एसी, क्योंकि हमें पता है कैपेसिटर क्या करता है, डीसी वेव्स को ब्लॉक करता है एंड एसी को पास करता है। ठीक है, एसी को पास करता है। तो जो कंट्रोलिंग वोल्टेज का डीसी कंपोनेंट है वो यहाँ ब्लॉक हो जाएगा एंड जो एसी कंपोनेंट है वो यहाँ से पास हो जाएगा। तो एसी कंपोनेंट ऐसा होगा आपके आउटपुट पे, तो जो हमारी फ्रीक्वेंसी डिविएशंस होंगी वो फाइनली हमें यहाँ पे आउटपुट में देखने को मिलेंगी एंड उन्हीं डिविएशंस में कहाँ फ्रीक्वेंसी हमारी हाई है कहाँ पे लो है उससे हमें पता चलेगा हमारी जो ऑडियो है, हमारा जो सिग्नल है वो कहाँ पे हाई जाता है कहाँ पे लो जाता है। तो वहाँ से हम अपनी जो सिग्नल है उसको रिट्रीव कर सकते हैं। ठीक है, तो ये I hope आपको समझ में आया हो। अगर नहीं आया हो तो आप क्या करोगे, एक दो बार ये लेक्चर देखोगे, I am sure आपको समझ में आ जाएगा। अगर फिर भी नहीं आया तो कोशिश करना कि जो जो मैं बोल रही हूँ वो वो चीज़ आप लिख लो। ठीक है, लिख लो, अपने नोट्स बनाओ। फिर भी कोई डाउट हुआ तो you can write to me current crunch four one one at Gmail dot com.
या व्हाट्सएप कर सकते हैं seven double zero double six double seven double two five पे। इस पे आप मुझे सिर्फ व्हाट्सएप कर सकते हैं, कॉल ऐसे प्लीज़ डायरेक्टली आप नहीं करना, कभी बिजी होती हूँ, क्लासेस होती हैं एंड ऑल, तो मैं रिस्पॉन्ड नहीं कर पाती हूँ। आप टेक्स्ट करोगे तो मैं, अ, कुछ टाइम में आपको रिप्लाई दे दूँगी। तो ये था आपका डीमॉड्यूलेटर, जिसमें हमने AM FM दोनों डिस्कस किए हैं। तो एक काफ़ी बड़ा टॉपिक जो है, आई एम हैप्पी कि आपका कंप्लीट हो गया। तो इसको दो तीन बार देखो, कोशिश करो थोड़ा नेट से एमसीक्यूज देखने की, डीमॉड्यूलेटर्स के एंड वो सॉल्व करने की इस टॉपिक के, ठीक है। तो इसके बाद हमारा रहता है इसमें बैंडविड्थ वाला टॉपिक, एक बैंडविड्थ है एंड उसके बाद हमारा जैसे AM FM एप्लीकेशंस वगैरह हैं, तो वो जो वो सिर्फ फैक्चुअल चीज़ें होंगी आपको बताने वाली, तो वो मैं आपको सिंपल उसके सिर्फ नोट्स दे दूंगी, वो आप पढ़ लेना, ठीक है। तो उसके बाद हमारा रेडियो वेव प्रोपगेशन हम स्टार्ट करेंगे एंड अगेन आपका यूनिट वन यूनिट थ्री हम मर्ज करके आगे चला रहे हैं। तो till the time you get a new video, bye bye, take care, have a great day.